नमस्कार, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं एस्ट्रोलॉजर माधव शर्मा Khushjivan rashifal के यूट्यूब चैनल की तरफ से आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। कुंभ राशि के दिसंबर दो हज़ार तेईस के राशिफल को लेकर मैं आपके सामने प्रस्तुत हूं। इस राशिफल के अंदर हम बात करेंगे कैसा रहेगा कुंभ राशि वालों के लिए यह माह, कौन कौन से ग्रह राशि परिवर्तन कर रहे हैं, साथ के साथ कौन सा भाव सबसे ज़्यादा एक्टिवेट हो रहा है, किन भावों से रिलेटेड आपको शुभ फलों की प्राप्ति होने के संकेत दिखाई दे रहे हैं। साथ के साथ हम बात करेंगे यहाँ पर आपके भाग्य, करियर, लाभ, धन धन की स्थिति, पारिवारिक स्थिति और बिजनेस को लेकर। उससे पहले अगर हम आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे Khushjivan rashifal के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी एप्लीकेशन डाउनलोड करें। शुरुआत करते हैं कुंभ राशि। सबसे पहले हम बात करेंगे कुंभ राशि के स्वामी की। कुंभ राशि के स्वामी बनते हैं शनिदेव। शनिदेव आपकी ही राशि से गोचर कर रहे हैं, यानी जन्म के चंद्रमा के ऊपर से शनि का गोचर सबसे महत्वपूर्ण है। चंद्रमा यहाँ पर किस भाव के स्वामी हैं, तो चंद्रमा कुंभ राशि वालों के लिए सिक्स हाउस यानी छठे भाव के स्वामी है, रोग, रिपु और ऋण के स्वामी हैं। तो कहीं ना कहीं रिजल्ट उनसे रिलेटेड आपको शनि प्रभावित करता रहेगा, यानी हेल्थ को थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। साथ ही साथ अगर जन्म के चंद्रमा के ऊपर से शनि का गोचर हो रहा है तो यहाँ पर आपके जो है साढ़े साती का समय भी चल रहा है, क्योंकि जन्म के चंद्रमा के ऊपर से शनि का गोचर बहुत शुभ फलदायी नहीं कहा गया है। सिक्स हाउस के स्वामी के ऊपर से गोचर कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं यहाँ पर हेल्थ को लेकर थोड़ी सी समस्या रह सकती है। आप अपने कार्यों के लिए यहाँ पर जो है धन का लोन ले सकते हैं। साथ ही साथ शत्रुओं से भी कहीं ना कहीं आप इस माह के अंदर प्रभावित होते रहेंगे। शनिदेव दशम दृष्टि से दशम भाव को देख रहे हैं, कार्यक्षेत्र पर भी शनि का इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। इसके कारक ग्रहों की बात करें बात करें शनि, बुध और शुक्र, तीन कारक ग्रह, कारक प्लेनेट माने गए हैं, यानी अच्छे प्लेनेट माने गए हैं, जिनके रिजल्ट आपको यहाँ पर आपको शुभ प्राप्त होने के संकेत भी दिखाई देंगे। शनि की स्थिति की बात करें, सप्तम दृष्टि सप्तम भाव पर और दशम दृष्टि दशम भाव पर, यानी अगर मैं बात करूँ सप्तम भाव भी एक्टिवेट हो रहा है और दशम भाव भी एक्टिवेट हो रहा है। इस माह में सप्तम के स्वामी जो है दशम भाव और एकादश भाव, यानी सूर्य सिंह के स्वामी होते हुए वृश्चिक राशि और धनु राशि, यानी माह के शुरुआत के पंद्रह दिन आपके दशम भाव वृश्चिक राशि से, उसके बाद आपके लाभ भाव धनु राशि से गोचर करेंगे। शनि की स्थिति सप्तम भाव और सप्तम भाव के स्वामी दोनों को माह की शुरुआत में प्रभावित करने वाली है, तो कहीं ना कहीं बिजनेस रिलेटेड चीज़ों को यहाँ पर एक्टिवेट कर रही है। सप्तम भाव आपका एक्टिवेट हो रहा है, बिजनेस के को लेकर, पारिवारिक आपके पार्टनरशिप की स्थिति को लेकर यहाँ पर रिजल्ट अच्छे मिलने वाले हैं। बात करते हैं धन भाव की। धन भाव में राहु विराजित हैं।
साथ के साथ धन भाव के स्वामी की बात करें, वो तीसरे भाव में अपनी मित्र की राशि में गोचर कर रहे हैं। और आप आप, आप देवगुरु बृहस्पति की बात करें तो यहाँ पर अपनी सप्तम दृष्टि से आपके नवम भाव को इफेक्ट डाल रहे हैं। पंचम दृष्टि की बात करें तो आपके सप्तम भाव पर इफेक्ट डाल रहे हैं और अगर आपके नवम दृष्टि की बात करें तो आपके लाभ भाव पर इफेक्ट डाल रहे हैं। धन भाव के स्वामी का सप्तम भाव पर दृष्टि डालना बिजनेस के माध्यम से, पार्टनरशिप के माध्यम से धन का आवागमन होता रहेगा। साथ के साथ नवम भाव पर दृष्टि डालना आपके भाग्य के के सहारे से, सपोर्ट से भी यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति आपको धन के लिए आपको प्रेरित करते रहेंगे। साथ के साथ धन का लाभ भी प्राप्त होगा। इसके बाद लाभ भाव पर दृष्टि डालने का मतलब है धन भाव के स्वामी का लाभ भाव पर, और सब सबसे महत्वपूर्ण लाभ भाव के अंदर धनु राशि आती है जिसके कि देवगुरु बृहस्पति स्वामी माने गए हैं। तो देवगुरु बृहस्पति का अपने ही भाव पर, अपनी राशि पर दृष्टि डालना और काल पुरुष की कुंडली के हिसाब से भी अगर हम बात करें तो एकादश भाव के कारक ग्रह देवगुरु बृहस्पति माने गए हैं। तो यहाँ पर धन के लिहाज से कुंभ राशि वालों के लिए यह माह गोचर जो है वो शुभ फलदायी रहने वाला है। बात करते हैं कौन सा भाव सबसे ज़्यादा एक्टिवेट हो रहा है। अगर हम बात करें यहाँ पर सप्तम भाव की, यहाँ पर सिंह राशि आती है, शनि शनि और गुरु का द्विग्रही गोचर यहाँ पर आपके सप्तम भाव को एक्टिवेट कर रहा है, बिजनेस को एक्टिवेट कर रहा है, पार्टनरशिप को एक्टिवेट कर रहा है। सबसे महत्वपूर्ण स्थिति अगर मैं बात करूँ यहाँ पर इस माह की शुरुआत में शनिदेव सप्तम भाव के स्वामी को भी जो है अपनी दृष्टि के अंदर ले हुए हैं, क्योंकि शनि की दशम दृष्टि जो है आपके सूर्य पर पड़ रही है। उसके बाद में जैसे ही सूर्य राशि परिवर्तन करेंगे तो देवगुरु बृहस्पति की नवम दृष्टि अब उनके राशि परिवर्तन के बाद में यानी लाभ भाव पर जाने के बाद में उनको इफेक्ट कर रही है। तो कहीं ना कहीं शनि और गुरु आपके सप्तम भाव और उसके स्वामी को पूरे माह के अंदर एक्टिवेट किए हुए हैं, यानी कहीं ना कहीं पार्टनरशिप, बिजनेस, आपके बिजनेस सपोर्ट को लेकर, आपके दैनिक अगर मैं बात करूं यहाँ पर इनकम को लेकर भी यह गोचर आपको शुभ और अच्छा फल प्रदान करने वाला है। भाग्य भाव में शुक्र की स्थिति बनी हुई है, शुक्र यहाँ पर कारक ग्रह हैं, बहुत महत्वपूर्ण है। बाकी का सपोर्ट जो शुक्र आपको यहाँ पर देते रहेंगे। अपना राशि परिवर्तन कर रहे हैं, नवम भाव के स्वामी दशम भाव के अंदर गोचर करेंगे, यह स्थिति भी शुभ और राजयोग कारक स्थिति मानी गई है। शुक्र का सब नवमेश का दशम भाव के अंदर गोचर एक अच्छा इफेक्ट गोचर जो है माना गया है। लाभ भाव की स्थिति की बात करें, लाभ में बुध विराजित हैं, बुध यहाँ पर पंचम भाव के स्वामी हैं, बहुत महत्वपूर्ण है, कारक ग्रह माने गए हैं। कारक ग्रह के स्वामी का लाभ भाव में गोचर, किसी भी ग्रह का लाभ भाव में गोचर लाभ के लिहाज से एक अच्छा गोचर माना गया है। ओवरऑल अगर हम बात करें तो पार्टनरशिप के हिसाब से, बिजनेस के हिसाब से यह गोचर आपके लिए शुभ फलदायी है। धन के लिहाज से भी गोचर आपको अच्छा रिजल्ट देने वाला है। हेल्थ को लेकर थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत है, भाग्य सपोर्ट करता रहेगा आपको। डेली इनकम में भी यहाँ पर आपको एक अच्छा रिजल्ट देखने को मिल सकता है। धन्यवाद।